Hello everyone, welcome to Chandra's kitchen. आज हम बनाने वाले हैं chawal ke papad, जो खाने में बहुत ही टेस्टी और कुरकुरे होते हैं। आइए शुरू करते हैं। ये हमने लिया है एक कटोरी चावल, जिसे हमने धोकर एक घंटे के लिए भिगो लिया था। अब इसे हम मिक्सर में ग्राइंड कर देंगे और बिल्कुल स्मूथ पेस्ट बना लेंगे इसका। हम हमें बिल्कुल स्मूथ पेस्ट बनाना है, बिल्कुल भी दरदरापन नहीं होना चाहिए। कुछ इस तरीके से बनाएंगे हम, इसकी कंसिस्टेंसी कुछ इस तरीके से रहेगी। अब हम इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ा पानी, इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। अब हम किसी खुले बर्तन में, जैसे कढ़ाई में, पानी गर्म कर लेंगे और और ऐसी तीन चार लाल सूखी मिर्च को ऐसे काट लेंगे और कुछ करी पत्ते इस तरीके से हमें चॉप कर लेने हैं। थोड़ा धनिया ऐसे चॉप कर लेंगे। अब जिस बर्तन में हमने पानी गर्म किया था उसमें धीरे धीरे करके हम अपना ये चावल का पेस्ट डालेंगे, जिससे और इसे कंटिन्यूअसली चलाना है, जिससे उसमें गिल्टी ना पड़े। गिल्टी पड़ेगा तो हमारा पापड़ बिल्कुल भी अच्छा नहीं बनेगा। इस तरीके से हमें कंटिन्यूअसली इसे चलाते रहना है ताकि जो पेस्ट है वो कढ़ाई में चिपके नहीं। चावल को हमें अच्छे से पकाना है। ये देखिए हमारे चावल में बॉयल आने लगा है, इसका मतलब है हमारा चावल पक चुका है। अब इसमें थोड़ा नमक, चिली फ्लेक्स, धनिया और करी पत्ता और इसे अच्छे से पकाएंगे। हमने गैस टर्न ऑफ कर दिया है। अब ये जो मिश्रण है हमारा पापड़ का, इसे थोड़ी देर के लिए हम ठंडा करने के लिए छोड़ देंगे। अब एक प्लेट के ऊपर हम पॉलीथीन रखेंगे और उसे ऑयल से ग्रीस करेंगे। हमें मिश्रण को ज़्यादा से ज़्यादा देर ठंडा होने के लिए नहीं रखना है और स्पून की हेल्प से अब हम अपने पापड़ को इस तरीके से फैलाएंगे। इसे आप पंखे के नीचे भी सुखा सकते हैं। जब आप इसको तलेंगे ना तो बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा धनिया, मिर्ची और करी पत्ते का, और ये खाने में भी में भी बहुत सॉफ्ट और कुरकुरे लगेंगे। तो इस papad ki recipe को आप ज़रूर ट्राई करें और इन्जॉय करें। Thank you. Please like and subscribe.